Large cap, mid cap, small cap और उसके बाद आता है माइक्रो कैप। तो आज हम बात करेंगे माइक्रो कैप की और जानेंगे कि इसमें क्या है इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज और कैसे किया जा सकता है एक माइक्रो कैप फंड में इन्वेस्टमेंट। नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal. Micro cap companies वो होती हैं जिनका मार्केट कैप 100 करोड़ से 500 करोड़ के बीच होता है। माइक्रो कैप कंपनीज जनरली अपने अर्ली ग्रोथ स्टेज में होती हैं और एक यूनिक इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर सकती हैं। माइक्रो कैप कंपनीज में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी अधिक होती है। अधिकतर लार्ज कैप कंपनीज को मैनेजर्स रन करते हैं जिनकी कंपनीज में सिग्निफिकेंट ओनरशिप नहीं होती, जबकि micro cap companies majorly owner operated होती हैं। इंडिया में 24% ऑफ माइक्रो कैप कंपनीज में प्रमोटर्स की हिस्सेदारी 70% से अधिक है, जबकि यदि हम लार्ज कैप कंपनीज की बात करें तो वहां पर केवल 4% कंपनीज ही ऐसी हैं जहां पर प्रमोटर्स की हिस्सेदारी 70% से अधिक है, यानी skin in the game micro cap companies में अधिक है। Motilal Oswal Mutual Fund लेकर आए हैं Motilal Oswal Nifty micro cap 250 index fund, जिसका NFO 15 जून 2023 से लेकर 29 जून 2023 तक ओपन है। ये एक open ended fund है जो कि Nifty Microcap 250 इंडेक्स को ट्रैक करेगा। इंडेक्स फंड की विशेषता ये होती है कि इन्हें समझना आसान होता है, ये वेल डाइवर्सिफाइड होते हैं और साथ ही ये लो कॉस्ट होते हैं, इसलिए लॉन्ग टर्म में वेल्थ क्रिएशन में हेल्पफुल हो सकते हैं। Nifty Microcap 250 इंडेक्स में पहली 500 कंपनीज को छोड़कर उसके बाद की नेक्स्ट 250 कंपनीज हैं, यानी कि जो फर्स्ट टॉप 100 कंपनीज होती हैं अपने मार्केट कैप के हिसाब से वो कहलाती हैं लार्ज कैप कंपनीज। उसके बाद 101 से लेकर 250 तक, यानी कि अगली 150 कंपनीज जो हैं वो आती हैं मिड कैप में, और उसके बाद 250 कंपनीज स्मॉल कैप में रखी गई हैं, और इन सब 500 कंपनीज के बाद अगली 250 कंपनीज माइक्रो कैप यानी कि Nifty micro cap index में शामिल हैं। एवरेज डेली मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से सिक्योरिटीज सेलेक्ट की जाती हैं और पोर्टफोलियो की रीबैलेंसिंग मार्च और सितंबर में, यानी कि सेमी एनुअली होती है। माइक्रो कैप में इन्वेस्ट करने की एक बड़ी वजह है इनका ग्रोथ पोटेंशियल, क्योंकि छोटी कंपनीज बिजनेस एक्सपांड करती हैं और मार्केट शेयर गेन करती हैं और इसीलिए कुछ माइक्रो कैप्स मल्टी बैगर्स भी साबित होते हैं। और दूसरी बड़ी वजह है डाइवर्सिफिकेशन। माइक्रो कैप का यूनिवर्स काफी बड़ा है और इसमें डिफरेंट सेक्टर्स और डिफरेंट बिजनेस मॉडल वाली कंपनीज शामिल हैं और माइक्रो कैप के जरिए इन्वेस्टर को निश सेगमेंट का एक्सपोजर मिल सकता है। लार्ज, मिड या स्मॉल कैप फंड के पोर्टफोलियो में जनरली वो कंपनीज नहीं होती जो निफ्टी माइक्रो कैप इंडेक्स में शामिल हैं। मोतीलाल ओसवाल एएमसी की इंटरनल रिसर्च के according only 4% of MF industry beyond 500 stocks में इन्वेस्ट करती है, यानी कि निफ्टी माइक्रो कैप 250 इंडेक्स में इन्वेस्ट करके आपको फर्दर डाइवर्सिफिकेशन मिल सकता है। निफ्टी माइक्रो कैप 250 इंडेक्स में शामिल टॉप 10 कंपनीज आप यहां पर देख सकते हैं। साथ ही आप यहां पर देख सकते हैं कि निफ्टी माइक्रो कैप 250 TRI index ने निफ्टी स्मॉल कैप 250 TRI को over the last 15 years out perform किया है। अब यदि हम बात करें Motilal Oswal Nifty micro cap 250 index fund की, तो ये first micro cap index fund है और Motilal Oswal Mutual Fund ने इससे पहले भी कई पैसिव बेस्ड प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं जो कि इंडस्ट्री फर्स्ट हैं, यानी कि इंडिया में उस कैटेगरी के पैसिव फंड्स पहली बार लॉन्च किए गए थे। Motilal Oswal Mutual Fund का लेस लिक्विड सेगमेंट में भी एफिशिएंट फंड मैनेजमेंट का प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड है। हालांकि ये बात सच है कि माइक्रो कैप्स में लार्ज कैप्स और मिड कैप्स के मुकाबले रिस्क अधिक हो सकता है, लेकिन यदि आप एक माइक्रो कैप इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट कर रहे हैं और वो भी लॉन्ग टर्म के लिए, तो ये रिस्क काफी कम हो सकता है, क्योंकि जब आप निफ्टी माइक्रो कैप 250 इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो इसका मतलब आपका इन्वेस्टमेंट अक्रॉस 250 स्टॉक्स डाइवर्सिफाई हो जाता है। Motilal Oswal micro cap 250 index fund में मिनिमम एप्लीकेशन अमाउंट 500 रुपीज है। यदि आप लमसम इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या फिर एसआईपी के जरिए आप निवेश करना चाहते हो, दोनों ही केसेस में यहां पर मिनिमम 500 रुपीज से शुरुआत की जा सकती है और उसके बाद आप 1 रुपी के मल्टीपल्स में अपने इन्वेस्टमेंट को बढ़ा सकते हैं। यदि NFO के दौरान आप इस फंड में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो यूनिट्स फिफ्थ जुलाई को अलॉट होंगी। इस स्कीम में कोई एंट्री लोड नहीं है, लेकिन यदि यूनिट अलॉट होने के विद इन 15 डेज यूनिट्स को रिडीम किया जाता है तो 1 परसेंट का एग्जिट लोड एप्लीकेबल होगा। यदि हम इंडिकेटिव टोटल एक्सपेंस रेशियो की बात करें तो रेगुलर प्लान में ये 1 परसेंट होगा, जबकि डायरेक्ट प्लान में ये 0.40 परसेंट होगा। तो इन्वेस्टर्स पोर्टफोलियो डाइवर्सिफिकेशन और लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन के इरादे से अपने टोटल पोर्टफोलियो का एक छोटा हिस्सा इस स्कीम में इन्वेस्ट करने पर विचार कर सकते हैं। तो ये थी कुछ जानकारी Motilal Oswal Nifty Microcap 250 index fund के बारे में। मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि आपका कोई भी सवाल या सुझाव हो तो आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you. जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।